Good morning students. My name is Abhishek Kumar Pandey. Now today I am going to discuss about next part of sentence, optative sentence. तो बच्चों आज हम आपको बताएंगे सेंटेंस का जो है लास्ट पार्ट Optative sentence, इच्छा सूचक वाक्य, तो उसके बारे में हम आज को आपको बताएंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो Optative sentence के बारे में कहा जाता है a sentence that expresses some curse, blessing, prayer or wish is called an optative sentence. A sentence that expresses some curse, blessing, prayer, prayers, prayer or wish is called an optative sentence. मतलब जिस वाक्य से शाप, आशीर्वाद, प्रार्थना या इच्छा का भाव व्यक्त होता है उसे हम लोग जो है Optative sentence कहते हैं। जिस वाक्य से, से शाप, आशीर्वाद, प्रार्थना या इच्छा का भाव व्यक्त होता है, तो शाप, ब्लेसिंग का मतलब आशीर्वाद, प्रेयर का मतलब प्रार्थना इत्यादि का अगर बोध हो तो उसे हम लोग जो है Optative sentence कहते हैं। जैसे मे गॉड हेल्प यू, मतलब भगवान आपकी सहायता करे, तो ये आपका जो है ये प्रेयर है। May the king live long, मतलब राजा दीर्घायु हो, ये आशीर्वाद है। तो आप देख रहे हैं तो Optative sentence में जो है कर्स, ब्लेसिंग, प्रेयर और विश का बोध होता है। अब है कि Optative sentence से संबंधित कुछ नोट हैं जिनको याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो फर्स्ट है generally an optative sentence starts with may. प्रायः जो है Optative sentence का जो है प्रारंभ मे से होता है, मतलब कि मे से हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन प्रायः जो है मे देखा जाता है। दूसरा है an optative sentence ends with exclamatory mark, मतलब Optative sentence का जो होता है वो एंड जो होता है वो एक्सक्लेमेटरी मार्क यानी एक्सक्लेमेशन मार्क से जो है उसका अंत होता है। जैसे may the soul of Gandhi ji get peace in the heaven, मतलब भगवान करे गांधी जी की आत्मा को जो है स्वर्ग में शांति मिले। तो ये जो है, ये जो है प्रेयर कर रहा है। तो देख रहे हैं इसके अंत में जो है एक्सक्लेमेशन मार्क है। जैसे।